नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke. मिथुनराशि देवगुरु बृहस्पति 18 मई 2025 तक वृषभ राशि में रहेंगे और जब वो वृषभ राशि में रहेंगे तो इस दौरान 120 दिन के लिए वक्री भी होंगे। लगभग 9 अक्टूबर को होगा और 4 फरवरी को गुरु मार्गी हो जाएंगे। 6 मई के आसपास गुरु अस्त हो जाएंगे और 2 या 3 जून के आसपास गुरु उदित होंगे। तो मिथुनराशि के लिए गुरु दो तरह के फल करेंगे। देखिए, गुरु की दृष्टि हमेशा शुभ रहती है, गुरु की दृष्टि में अमृत है। और मिथुनराशि के लिए 12वें भाव का गोचर हालांकि बढ़िया नहीं है, यानी 12वें भाव में बैठे हैं तो ये अच्छा नहीं है, लेकिन उनकी दृष्टि आपको शुभ फल देगी। गुरु आपके दो भावों के स्वामी हैं, एक तो पार्टनरशिप का भाव और दूसरा कर्म का भाव। कारोबार, नौकरी, यह सब यहीं से देखने को मिलता है। अब देखिए, गुरु तीसरे भाव में, अब ये गोचर आपके लिए सही नहीं है, लेकिन गुरु के लिए यहाँ पर देखिए स्ट्रगल थोड़ा आपको ज़्यादा करना होगा, क्योंकि बृहस्पति शनि से केंद्र में होंगे और अष्टम भाव में मंगल राहु केतु के बीच होंगे। अब देखिए यहाँ पर सूर्य शनि का संबंध भी इस परिवर्तन के समय बना हुआ है। तो ऐसे में जो मिथुन वालों हैं, देखिए स्थान परिवर्तन के इस पीरियड में योग बनेंगे और साथ ही स्वास्थ्य का आपको पूरे साल ध्यान रखना है। स्वास्थ्य की समस्या से बचने के लिए राम रक्षा स्रोत का पाठ रोज करें या सुनें। हालांकि संपत्ति प्रॉपर्टी लाभ के योग आपके लिए बना रहे हैं देवगुरु, तो अगले 13 महीने में संपत्ति प्रॉपर्टी का सुख जरूर मिलेगा। तो एक साल, ये जो एक साल का वक्त है, किसी के साथ बिजनेस पार्टनरशिप में जाना है तो थोड़ा सावधानी से जाइएगा और ख़ासकर अपने जीवन साथी का स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा, खुद का भी। अब मूल त्रिकोण राशि सप्तम में है और ये पार्टनरशिप का भाव है। तो अब देखिए इस समय तीसरा भाव पराक्रम का है, आप जो भी काम करेंगे उसमें सफलता मिलेगी। केतु भी इस भाव को एक्टिव कर रहे हैं और चौथा भाव गुरु के द्वारा एक्टिव है। कोई प्रॉपर्टी खरीदने का प्लान बनेगा, अपना वाहन का सुख मिलेगा। अगर आप लोन लेना चाह रहे थे, अभी तक कर्ज के कारण परेशानी थी, तो वो भी शुभ हो जाएगा, यानी कि चीज़ें ठीक हो जाएंगी, मैनेज होंगी। नेगेटिव गोचर में है 12वें स्थान पर, लेकिन इसके बावजूद उनकी दृष्टि आपको सकारात्मक फायदा देती दिखेगी। अगर आप कोई भी आपके ऊपर केस मुकदमा चल रहा है तो उसमें भी आपको लाभ दिखेगा, यानी फायदा दिखेगा। और गुरु की दृष्टि आपके स्वास्थ्य में भी बहुत हद तक आपको शुभ फल देगी, लेकिन फिर भी अपने स्वास्थ्य को इग्नोर ना करें। कर्ज से मुक्ति इस पीरियड में मिलेगा, प्रयास तेज कर दें। हर मंगलवार के दिन थोड़ा थोड़ा कर्ज उतारना शुरू करें, कर्ज उतर जाएगा। अगर आप रिसर्च के काम से जुड़े हैं तो उस पर गुरु की नौवीं दृष्टि पड़ रही है और यहाँ पर गुरु की दृष्टि अष्टम को एक्टिव कर देगी, यानी दुर्घटना का चांस थोड़े से कम हो जाएंगे।
तो अब देखिए, जो लोग मिथुन वाले हैं, देखिए देवगुरु बृहस्पति का गोचर द्वादश भाव में विदेश यात्राएं एकांत व्यक्ति के आध्यात्मिक उन्नति का भाव है और इनकी दृष्टि चतुर्थ भाव, छठे भाव, अष्टम भाव पर है। देवगुरु बृहस्पति के इस गोचर से कार्यस्थल पर हल्की फुल्की मुश्किलें आएंगी, लेकिन यात्राओं के योग होंगे, यात्राएं थोड़ी थकाएगी। धन आ तो रहा है पर फिर भी खर्चे बढ़े हुए हैं, तो आर्थिक दिक्कतें हो सकती है, पहले से संभल कर रहें। पेट की समस्या थोड़ी परेशान करेगी, अपना ध्यान रखें। वैवाहिक जीवन में भी थोड़ा बहुत तकलीफें हो सकती है, इससे बचने के लिए ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः का जप करें या नियमित रूप से श्री हरि को हल्दी का तिलक लगाकर माथे पर लगाएं। हालांकि नौकरी में बदलाव के योग भी बनेंगे।
वीडियो पसंद आए तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।